नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, बीएसपी के ऊपर गोदी मीडिया ने एक बहुत गंभीर आरोप लगाया है। आज उस आरोप की सच्चाई हम आप तक रखने वाले हैं और किस तरीके से कुछ नेता मायावती जी को इस समय बदनाम कर रहे हैं, दोस्तों आज हम इस पर बात करने वाले हैं। उत्तर प्रदेश की कुछ सीटों को लेकर लगातार मायावती जी पर आरोप लगाया जा रहा है कि मायावती जी ने बीजेपी की मदद की है, जबकि दोस्तों सच्चाई अगर आप सुनेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। तो दोस्तों जिस तरीके से मायावती जी को बदनाम किया जा रहा है, जिस तरीके से गोदी मीडिया अग्रणी भूमिका निभा रहा है और सच्चाई कुछ और है, दिखाया कुछ और जा रहा है, इसलिए दोस्तों ये वीडियो आज का बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए। इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा, जिससे दूध का दूध और पानी का पानी हो सके। वीडियो शुरू करने से पहले एक ट्रेलर मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। दोस्तों कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पर इंडिया गठबंधन ने ज़ीरो सीटें हासिल की हैं या जमानत जब्त हुई है। राज्यों के नाम सुनिए, एक एक करके राज्य आपके स्क्रीन पर आते रहेंगे। गुजरात एक seat, Uttarakhand zero, Himachal Pradesh zero, Madhya Pradesh zero, Andhra Pradesh zero, Delhi zero, Arunachal Pradesh zero, Sikkim zero, Odisha एक, असम तीन, छत्तीसगढ़ एक, जम्मू कश्मीर ज़ीरो, बिहार नौ, Mizoram zero, Ladakh zero, Tripura zero, Andaman Nicobar zero, Dadra Nagar Haveli zero. अब इन राज्यों में कांग्रेस हारी, इंडिया वाले हारे, तो क्या वहां पर मायावती जी ने इन्हें हरा दिया? ये तो दोस्तों एक बात हुई। अब आते हैं मेन मुद्दे पर। दरअसल एक चैनल ने मायावती जी के ऊपर एक गंभीर आरोप लगाया है। उसके बाद दोस्तों संजय सिंह ने इस मामले को और तूल दिया, लेकिन सबसे पहले गोदी मीडिया ने दोस्तों क्या लिखा है आपके स्क्रीन पर देखिए क्या लिखा है। मध्य प्रदेश की 80 सीटों पर इस बार लोकसभा चुनाव नतीजे आने के बाद बीजेपी नेता सकते में हैं। बीजेपी इस बार 80 में से 33 सीटें ही जीत पाई। इसमें भी 16 सीटों पर बीजेपी की जीत में बीएसपी ने अहम भूमिका निभाई। इन सीटों पर अगर बीएसपी नहीं होती तो बीजेपी की हालत और ख़राब हो सकती थी। सियासी चाल से सपा कांग्रेस के प्रत्याशी मामूली अंतर से यूपी में बीजेपी प्रत्याशी से हार गए। दोस्तों बहुत ही गंभीर आरोप। एक नेता बोले तो ठीक लगता है, लेकिन एक चैनल ऐसा लगता है कि बीजेपी की भाषा बोल रहा है। दोस्तों बीजेपी के नेता, कांग्रेस के नेता, समाजवादी पार्टी के नेता ऐसा आरोप लगा सकते हैं, लेकिन एक चैनल किस तरीके से मायावती जी के ऊपर आरोप लगा रहा है दोस्तों, इसलिए बहुजन समाज इसको लेकर खासा भड़का हुआ है। जो बहुजन पत्रकार हैं वो भी इसको लेकर भड़के हुए हैं। दोस्तों जैसे ही ये खबर वायरल हुई, देखिए संजय सिंह ने क्या लिखा है इसमें।
अकेले यूपी में 16 सीट ऐसी हैं जहां बीएसपी की वजह से बीजेपी जीत गई। बहन जी, मुसलमानों को दोष मत दीजिए, आपसे मुस्लिम दलित पिछड़े सब अलग हो चुके हैं। ये संजय सिंह है दोस्तों, ये वही संजय सिंह हैं जिन्होंने चुनाव परिणाम से बहुत पहले मायावती जी पर आरोप लगाते हुए कहा था कि हाथी के सूंड में कमल का फूल। मतलब, मतलब ये कि जो बीएसपी है वो बीजेपी की मदद कर रही है, वो सीधे-सीधे बीजेपी की बी टीम है। संजय सिंह ने तो यहां तक आरोप लगाया था कि मायावती जी के जो कैंडिडेट हैं वो बीजेपी ने तैयार किया है। दोस्तों, अब यहां बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि उत्तर प्रदेश की वो 16 सीटें कौन सी हैं जिसके बाद मायावती जी पर आरोप लगने शुरू हो गए हैं, लेकिन उन आरोपों में कितनी सच्चाई है दोस्तों, उसे आज मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले उन विवादित सीटों की बात करते हैं जिसको लेकर कुछ लोग मायावती जी के ऊपर कीचड़ उछाल रहे हैं। ये 16 सीटें देखिए, और ये एबीपी न्यूज़ ने ही लिखा है। यूपी की इन 16 सीटों पर खेल कर गई मायावती जी। हमने आपको एबीपी न्यूज़ का वो बयान सुनाया, ऐसे लगता है जैसे बीजेपी प्रवक्ता बोल रहे हों। तो अब 16 सीटें आप जान लीजिए। अकबरपुर, अलीगढ़, अमरोहा, बांसगांव, भदोही, बिजनौर, देवरिया, फर्रुखाबाद, फतेहपुर सीकरी, हरदोई, शाहजहांपुर, मिर्जापुर, मिश्रिख, फूलपुर, मेरठ, उन्नाव। दोस्तों, ये वो लोकसभा सीटें हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार ने जीत हासिल की है। और इन 16 सीटों पर जब इंडिया गठबंधन हारी है, कांग्रेस पार्टी या समाजवादी पार्टी अगर इन सीटों पर हारी हैं तो वो अपना दोष नहीं दे रहे हैं, वो सीधे-सीधे मायावती जी का दोष दे रहे हैं कि मायावती जी की वजह से हम लोग हार गए। लेकिन दोस्तों, ये आधा सच है। आधा सच बहुत खतरनाक होता है। मैं आपके सामने आज पूरा सच रखूंगा। पूरा सच जानना बहुत ज़रूरी है और आधा अधूरा जो फैक्ट होता है वो हानिकारक होता है। दोस्तों, इन सीटों को अगर आप गौर से देखिए, गौर से देखेंगे तो जीत का अंतर जो है, आ, बहुत ही कम है। और जो नीली पट्टी है उसमें आप देख रहे हैं बसपा को वोट मिला है, तो जो लाल पट्टी आपको दिख रही है वो जीत का अंतर है और जो नीली पट्टी में दिख रहा है वो बसपा को वोट मिला है। तो दोस्तों, ये 16 सीटें जहां पर जीत का अंतर कम है, जहां पर बसपा को ज़्यादा वोट मिले या कम वोट मिले, इससे इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इन लोगों ने सीधे-सीधे एक नैरेटिव सेट कर दिया है कि मायावती जी ने हमारा काम खराब कर दिया। ठीक वैसे ही जैसे इन लोगों ने दोस्तों चुनाव से पहले सीधे-सीधे कहा था कि मायावती जी भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है। और दोस्तों, ये जो ठप्पा लगाया गया है इसका कहीं ना कहीं बसपा को नुकसान भी हुआ है और बसपा को इस मुद्दे पर दमदारी से आगे आना चाहिए, लोगों को जवाब देना चाहिए। दोस्तों, अब मैं आपके सामने उत्तर प्रदेश की उन लोकसभा सीटों की सूची रखने जा रहा हूं जहां पर मायावती जी के रहते हुए भारतीय जनता पार्टी नहीं जीती, समाजवादी पार्टी ने उनतीस सीटें जीती और कांग्रेस पार्टी ने दो सीटें जीती। अब देखिए सीटें कौन-कौन सी हैं, सीटों के नाम आप सुन लीजिए दोस्तों। इन सीटों के नाम हैं कैराना, मुजफ्फरनगर, संभल, फिरोजाबाद, एटा, बदायूं, आंवला, लखीमपुर खीरी, धौरहरा, मोहनलालगंज, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़, इटावा, जालौन, हमीरपुर, बदायूं, फतेहपुर, अंबेडकर नगर, बस्ती, संत कबीर नगर, लालगंज, आजमगढ़, घोसी, सलेमपुर, बलिया, जौनपुर, मछली शहर, गाजीपुर, चंदौली, सहारनपुर, सीतापुर। अब आइए देखते हैं बसपा को वोट कितना मिला था जहां पर बीजेपी जीती थी। ये देखिए, मैं आपको एक सैंपल रखूंगा। वैसे दोस्तों अगर मैं पूरे वीडियो में आंकड़े रखूं तो वीडियो बड़ा हो जाएगा, इसलिए एक ही एग्जाम्पल दूंगा, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। जैसे आप एक काम करिए, आप अकबरपुर को लीजिए। अकबरपुर आप आंकड़ा देखिए अकबरपुर का। अकबरपुर में क्या दिख रहा है आपको कि जो जीत का अंतर है चौवालीस हज़ार तीन सौ पैंतालीस है और बसपा को यहाँ पर तिहत्तर हज़ार एक सौ चालीस वोट मिला। अब बसपा को तिहत्तर हज़ार एक सौ चालीस वोट मिला, यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी जीती है और जीत का अंतर चौवालीस हज़ार तीन सौ पैंतालीस है और बीजेपी जीती है। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि बीएसपी ने बीजेपी को सपोर्ट कर दिया, ये नैरेटिव है। लेकिन सच्चाई अब देखिए, अब कैराना को देखिए ज़रा, कैराना को दोस्तों देखिए, कैराना में अगर आप देखेंगे तो बसपा को कैराना में मिला है छिहत्तर हज़ार दो सौ वोट और जो मार्जिन है करीब करीब सत्तर हज़ार है। तो यहाँ पर जीत का अंतर सत्तर हज़ार है, बसपा को यहाँ पर छिहत्तर हज़ार मिले, बसपा को यहाँ पर कम वोट मिले, उसके बावजूद समाजवादी पार्टी जीत गई और जीत का अंतर सत्तर हज़ार है। दोस्तों आप समझ पा रहे होंगे मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। दोस्तों इसी को लेकर दिलीप मंडल जी ने एक ट्वीट किया है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। दिलीप मंडल जी लिखते हैं, यूपी की इन सीटों पर अगर सपा और कांग्रेस ने फालतू में कैंडिडेट ना दिए होते तो बीजेपी को 16 सीटें और कमाती, वहीं बीएसपी के 16 एमपी लोकसभा में होते। सपा और कांग्रेस बीजेपी की बी टीम है, बीएसपी ना जीत जाए इसलिए उन्होंने बीजेपी को जिता दिया। तो दोस्तों जो नैरेटिव बीएसपी के खिलाफ फैलाया जा रहा था उसे बेनकाब कर दिया है दिलीप मंडल जी ने, और मैंने आंकड़े भी आपके सामने रखे। हालांकि दिलीप मंडल जी ये कह रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी और समाजवादी पार्टी भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है। देखिए दोस्तों, मैं बार-बार कहता हूं कि कोई भी पार्टी बीजेपी की बी टीम नहीं है।
अब कोई ये कैसे उम्मीद कर रहा है कि बीएसपी अपना उम्मीदवार ना उतारे? अगर बीएसपी समाजवादी पार्टी से कहे कि भाई आप उम्मीदवार ना उतारो, हम जीत रहे थे, तो क्या ये लॉजिक सही है? तो ये कांग्रेस पार्टी हो, बीजेपी हो, समाजवादी पार्टी हो, अन्य पार्टियां बीएसपी के लिए ऐसा क्यों सोचती हैं कि बीएसपी अपना उम्मीदवार ना उतारे, और उम्मीदवार उतारे तो वो बीजेपी की मदद कर रही है, जबकि सच्चाई आपके सामने मैं रखा, सच्चाई कुछ और है। कई राज्यों में कांग्रेस पार्टी हारी है, समाजवादी पार्टी भी हारी है, तो वहां पर तो बीएसपी ने बीजेपी की मदद नहीं की थी, अपनी क्रेडिबिलिटी पर ये लोग हार गए। तो दोस्तों ये जो नैरेटिव फैलाया जा रहा है, ये खबर इसलिए आपके लिए बहुत ज़रूरी हो जाती है क्योंकि ऐसे नैरेटिव फैला फैलाकर मायावती जी को बदनाम भी किया गया है। मायावती जी की कुछ गलतियां हो सकती हैं, कुछ टिकटों के बंटवारे में दिक्कत हो सकती है, सोशल मीडिया या रैली करने में या आक्रामकता में थोड़ी कमी आ सकती है, लेकिन जो नैरेटिव है दोस्तों वो खतरनाक है। और बीएसपी को बार बार ये कहा गया कि बीएसपी बीजेपी की बी टीम है, जबकि दोस्तों ये सच नहीं है। और मैंने आपके सामने पूरा फैक्ट भी रख दिया कि ये इसमें कोई सच्चाई नहीं है, बिल्कुल निराधार है। और ऐसी चीज़ों की दोस्तों निंदा भी होनी चाहिए। अगर निंदा नहीं होगी तो ऐसे लोगों के हौसले और भी बढ़ जाएंगे। तो जिस तरीके से कहा गया कि 16 सीटों पर बीएसपी ने बीजेपी की मदद की, ये सच नहीं है। जबकि दोस्तों कांग्रेस और समाजवादी पार्टी ने 31 सीटों पर जीत हासिल की, जहां पर बीएसपी ने दमदारी के साथ चुनाव लड़ा। तब तो लोग नहीं कहते हैं कि भाई समाजवादी पार्टी की वजह से बीएसपी जीत गई, ये तो नहीं कहा जा रहा है, बस बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। बहरहाल दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल के लिए बस इतना ही। ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए। और मेरा आपसे सीधा सवाल है, क्या जिस तरीके से मायावती जी को बदनाम किया जा रहा है, क्या अब बीएसपी के लोगों को भी आक्रामक होकर नहीं आना चाहिए? तो दोस्तों जिस तरीके से बीएसपी को बदनाम किया जा रहा है, अब ज़रूरी है कि बीएसपी की तरफ से भी काउंटर होना चाहिए तगड़े तरीके से, और सोशल मीडिया को भी इम्प्रूव करना पड़ेगा, IT cell को बसपा का अपना इम्प्रूव करना पड़ेगा, मैं तो बार बार कहता हूं। बहरहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अपनी प्रतिक्रिया आप लोग ज़रूर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।